जैने बच्चों इस समय आप लोग महावनाई शूट के यूटूब चैनल से जुड़े हुए हैं और इस चैनल में मैं आप सब का स्वागत करता हूँ आज हम लोग क्लास 10th स्वियसे मैथेमेटिक्स के चैप्टर 6 ट्रेंगिल्स के एक्सरसाइज 6.3 के क्वेस्चन नमबर 10 को देखने जा रहे हैं क्वेस्चन नमबर 10 में दिया हुआ है देखें है CD and GH are respectively the bisectors of angle ACB and angle EGF such that D and H lie on the sides AB and EF of triangle ABC and triangle EFZ respectively तो figure हम लोग देखते हैं पहले दो ट्रेंगिल हैं एक ट्रेंगिल A, B, C है और दोसरा ट्रेंगिल दिया हुआ है देखते हैं इस दोसरे ट्रेंगिल को और दोसरा जो ट्रेंगिल है ये दिया हुआ है EF, E, Z ये है F और ये है E और ये है Z ये दो ट्रेंगिल हैं अब देखते हैं तो ये दोडो ट्रेंगिल A, B, C और F, E, G हो गया अब यहाँ पर दिया हुआ है C, D देखिए ये है C, D इसको हम पॉइंट D माल लेते हैं और फिर दिया हुआ है G, H ये है G, H और ये दोनो बाई सेक्टर हैं आफ एंगिल A, C, B देखिए A, C, B एक बाट आप माइंड में रख लिएगा यह C, D जो है एंगिल A, C, B का बाई सेक्टर है तो बाई सेक्टर होगा तो ये एंगिल और ये एंगिल दोनो एंगिल एक्वल होंगे और ये जो GH है यह GH इस एंगिल का बाइ सेक्टर है एंगिल EGF EZF इसका बाइ सेक्टर है तो अगर इसका बाइ सेक्टर होगा तो ये एंगिल और ये एंगिल दोनों एक्वल होंगे जहां हम लोग को जरूरत पड़ेगी इनका हम लोग यूज करेंगे फिलाल माइंड में रखते जाएए अब आपको दिया है कि D and H lie on the sides AB D जो है AB पे लाई करता है और H जो है EFE पे लाई करता है अब दिया हुआ है कि ट्रेंगिल ABC ये जो ट्रेंगिल ABC है और ये ट्रेंगिल F easy है ये दोनों ट्रेंगिल similar है तो अब एक बात आप समझ लीजिए कि अगर दोनों ट्रेंगिल similar होंगे तो यहाँ पर CPST लगेगा और CPST जब लगेगा यानि corresponding parts of similar ट्रेंगिल का हम लोग यूज करेंगे तो इनके side equal हो सकते हैं और side equal हो सकते हैं साथ में angle भी equal हो सकते हैं जैसे हम लोगों को आउ सकता समझ में आएगे वैसे हम लोग करेंगे फिलहाल प्रतेक बात को आप mind में रखते जाएए फिर देखें आप से कहा गया है so that cd upon gh या मैं नोट कर देता हूँ cd upon gh is equal to ac upon fc ये प्रूफ करना है first part में और फिर second part में हम लोगों को प्रूफ करना है कि ट्रेंगिल dcb similar to triangle hge dcb ये है dcb और ये है ट्रेंगिल hge इन दोनों को दिखाना है कि ये दोनों similar होंगे और इसके बाद यहां third part को आप देखें third part में triangle dca dca देखें ये है dca similar to triangle hgf तो देखें hgf ये होगा तो अब हम लोग question को solve करेंगे तो सबसे पहले question में हमने आपको बताया था कि जब इस तरह के question solve करने होते हैं तो जो question दिया होता है उस question को अपने form में अपने statement के form में लिख लेते हैं तो चलिए हम लिख लेते हैं given that cd and gh are by sectors of angle a c b and f z e after angle a b c and f e z इसको अपने form में लिखते हैं जो चलिए सुरू करते हैं given that given that cd and gh are the by sectors by sectors of angle of angle a c b a c b and angle a f z e f z e of triangle sir of angles यहां लिख देते हैं आफ ट्रेंगिल a b c and triangle f e z and और दिया हुआ है कि triangle a b c a b c similar to triangle e f e z e f e z hence we want to show that और देन भी लिख सकते हैं देन वी वान्ट टू सो देट so that यह फर्स्ट पॉर्ट में आपको दिया हुआ है c d upon g h is equal to a c upon a c upon f z और second part जो दिया हुआ है second part में दिया हुआ है triangle d c b similar to triangle e h z e और फिर third part में आपको दिया हुआ है triangle d c a similar to triangle e h z f इनको प्रूफ करना है तो देखें यह प्रूफ करना बहुत tough work नहीं है बिल्कुल easy है अब हम यहाँ पर प्रूफ करना सुरू करेंगे तो देखें प्रूफ में सबसे पहले दिया हुआ है कि triangle a b c similar to triangle e h e z triangle a b c a b c similar to triangle e h e z और यहाँ लिख देंगे given यह दिया हुआ है तो अगर दो triangle similar होते हैं न तो इनके side के ratio equal होते हैं और इनके angles होते हैं वो equal होते हैं तो चलिए अगर angle equal करें तो angle a is equal to हो जाएगा angle f angle a is equal to angle f और फिर angle d is equal to angle a angle d is equal to angle a and angle c is equal to angle z अब एक बात और आपको समझना है यह यह by sector हैं यह और यह by sector हैं तो यह angle देखिए angle b c d और angle d c a equal होंगे फिर इसी तरह से angle e g h और angle f g h भी equal होंगे अब एक बात और समझ लिए कि अगर यह angle और यह angle equal हैं फिर यह और यह equal हैं यह और यह equal हैं तो यह angle इसके equal हो जाएगा और यह angle इसके equal हो जाएगा जब हमको जरूरत पड़ेगी तो इसका use करेंगे फिलाल इसको हमें mind में रखे रहना हैं तो चलिए सुरू करते हैं तो first part को हम लोगों को proof करना है तो first part को proof करने के लिए c d upon g h c d upon g h is equal to a c यानि हम इस उपर वाले triangle को लेते हैं triangle a d c and f h z दोनो triangle को हम लेते हैं note करेंगे in triangle a c d लिख सकते हैं a c d and triangle e f z y e f z y अब जब आप देखें यह angle a जो है angle f k equal है angle a equal angle f k यह हम लोग इन दोनो triangle के दो angle equal हो गए तो अगर दो angle equal हो जाएंगे तो a a similar criteria का यूज हो जाएगा अब यह हम लिख देंगे by a a criterion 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 for similar similar triangles similar triangles triangle a c d similar to triangle e f z y यह दोनों triangle similar होगे देखें यह triangle और यह triangle दोनोn triangle similar हो गए तो जब dåनों triangle similar हो जाएंगे तो दो similar triangle b c p e este लगेगा तो अब इस triangle का side c d और इस triangle का side g h का ratio फिर इस triangle का side ac और इस triangle का side f z के ratio जो हूंगे यह equal हो जाएंगे बाइसक्ड़ सीटी एस्टी और फर्स्ट पार्ट में आपको यही प्रूफ करना है तो अब यहां हम लिखेंगे सीडी अपान जीएच इस इक्वल टू एसी अपान एफ जी और फिर यहां लिख देंगे बाई सीटी एस्टी ऐसा क्यों हो रहा है आपको लिखना पड़ेगा सीपी एसटी करिस्पांडिंग पार्ट्स आफ सीमिलर ट्रेंगिल तो यहां लिख देंगे दैट प्रोवड तो यह जो फॉस्ट पार्ट था आपका फॉस्ट पार्ट साल्व होता है अब इसके बाद हमको सेकेंड पार्ट साल्व करना है चलिए हम सेकेंड पार्ट को साल्व करते हैं और सेकेंड पार्ट में देखिए क्या लेना है ट्रेंगिल डी सी भी ध्यान दीजिएगा यहां पर ट्रेंगिल डी सी भी यह है और ट्रेंगिल एच जी एच जी यह है इन दोनों को हमें दिखाना है कि यह दोनों से है तो यहां ले लिया जाएगा इन ट्रेंगिल्स को हम ले रहे हैं तो चलिए देखते हैं इस ट्रेंगिल और इस ट्रेंगिल को ले रहे हैं अब एक ची देखें एंगिल B जो होगा एंगिल E के एक्वल होगा यह पहले ही हम लोग find कर चुके हैं यहाँ एंगिल B is equal to एंगिल E और एक ची देखें यह by sector था तो by sector था तो हमने बताया था यह पूरा एंगिल इस पूरे एंगिल के बराबर तो यह half एंगिल इस आप के बराबर यह half एंगिल इस आप के बराबर तो फिर यहाँ पर हम लिख सकते हैं एंगिल cdb इंगिल cdb is equal to एंगिल यच जी ए यच जी ए फिर यहाँ देख रहे हैं कि दोनों ट्रेंगिल के दो एंगिल इकोल हो गए तो यहां भी एए से मिलर्टी क्राइटेरिया लगेगा तो फिर यहां लिख देंगे वाई एए क्राइटेरियान क्राइटेरियान आफ सिमिलर या फॉर सिमिलर ट्रेंगिल भी लिख सकते हैं फॉर सिमिलर ट्रेंगिल्स यह हो जाएगा आपका ट्रेंगिल डी सी ए सिमिलर टू ट्रेंगिल याच जी ए तो यह सेकेंड पार्ट भी प्रूफ हो गया है यहां लिख देंगे दैट प्रूफड और इसके बाद हम फॉर्ट पार्ट को देखते हैं थर्ड पार्ट में देखें डी सी भी यहां है डी सी भी है यह दी सी भी है ठीक है अब हम देखते हैं थर्ड पार्ट को यह थर्ड पार्ट में देखें क्या है ट्रेंगिल डी सी ए देखें फिगर इसको हम लोग पाले ही प्रूफ कर चुके हैं यहाँ पर देखें ACD यानि वही DCA और ट्रेंगिल HGF चलिए अब जिस तरह से कर रहा है उसको भी कर सकते हैं लेकिन इसको पाले हम लोग प्रूफ कर चुके हैं यहाँ पर इन ट्रेंगिल इन ट्रेंगिल्स ट्रेंगिल DCA एंड ट्रेंगिल HGF इन दोनों को हम ट्रेंगिल को लेते हैं तो देखें यह उपर वाला ट्रेंगिल यह उपर वाला ट्रेंगिल इसको हम ले रहे हैं तो यहाँ पर देख रहे हैं कि एंगिल A और एंगिल F इक्वल है तो लिख देंगे एंगिल A is equal to एंगिल F और फिर जब यह बाई सेक्टर है तो उपर वाला एंगिल इस एंगिल के इक्वल हो जाएगा यानि एंगिल A, C, D एंगिल A, C, D इस एक्वल टू हो जाएगा एंगिल F, Z, H F, G, H यहां भी देख रहे हैं दो एंगिल इक्वल हो गए तो जब दो एंगिल इक्वल हो गए दो ट्रेंगिल के दो एंगिल इक्वल हो गए तो फिर यहां लगेगा बाई A, A, Criterion Criterion For Similar Trangle Similar Trangles अब यह हो जाएगा आपका ट्रेंगिल D, C, A Similar to Trangle E, H, Z, F यह हो गया Diet Approved तो इस प्रकार यह जो तीनों पार्ट हैं यह तीनों पार्ट साल्व होते हैं और हमें उमीद हैं कि यह तीनों पार्ट आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आए होंगे आप बीटियो को लाइक जरूर किजिएगा और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजिएगा चैनल सब्सक्राइब करने के लिए यूटूब पर महमना इंस्टूट को सर्च कीजिए फिर रेट कलर के सब्सक्राइब वाले बटन को क्लिक कर दिए चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा अगर किसी प्रकार की कोई दिक्कत समझ में आती है तो आप हमें कमेंट करके जरूर बतावें आप बिल आइकल को भी प्रेस करें तथा उसको आल पे कर दें और वीडियो को मैक्सिमम स्टुडेंट तक सेयर करें ताकि maximum student इसका benefit ले सके हैं आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद जाए हिंद